कि ना पैसा लगता है ना खर्चा लगता है बस राम राम बोलिए बड़ा अच्छा लगता है बड़ा प्यारा राम भुजन जब राम जी वनवास को जा रहे थे तो अयोध्या वासी उनसे क्या मिंती कर रहे थे उनसे रुखने की मिंती कर रहे थे सभी लोग अयोध्या के जितने भी प्रजाद है सब लोग उनको समझाने के लिए आगे कि आप रुख जाईए, मत जाईए, सब लोग रोने लगने आँखों में आँसु लेकर बड़े प्यार से बड़े विनम रभाव से हाथ जोड़ के सभी क्या करें आई एस भजल के मादियम से सुनते जरा देर ठेहरो राँ जरा देर ठेहरो राँ तो मन्न यही है अभी हमने जी घर के देखा रही है जरा देर ठेहरो राँ तो मन्न यही है अभी हमने जी घर के देखा रही है अभी हमने जी घर के देखा रही है अभी हमने जी घर के देखा रही है बत्लद मेही है अभी हमने जी घर के दो झाले की अपका सिगे और अभी हमने जी उत्ता कैसी घडिया जीवन की आई अपने ही प्राणों की पर्दे विजाई कैसी घडिया अपने ही प्राणों की पर्दे विजाई अपने ही अपने जीवन की देखा नहीं अपने ही अपने जीवन की देखा नहीं अपने ही अपने ही अपने जीवन की देखा नहीं माता तो शल्या की आखों के सारे अपने ही अपने जीवन की देखा नहीं माता को शल्या की आखों के सारे तर्श रथ दिये हो राज दुलाएं कभी अलो भ्याकों कभी अलो भ्याकों बुलाना नहीं है अभी हमने जीवन की देखा नहीं और चुती मा के क्ली का आधेश था प्रभूख शिराम कैसे का सकते थे जाना दो था ही उनको क्योंकि मा ने आधेश दिया था लोगों ने जब उतना विंटी किया कि प्रभूख शियें लेकिन फिर भी माता के आधेश का पालन करने के लिए जब राम जी जाने लगे तो फिर आयोध्यवासी क्या किना उन लोगों काता जाओ प्रभू अब समय हो नहाए घरों का उजाना भी कमों हो नहाए मेरे राम मेरे राम मेरे राम मेरे राम जाओ प्रभूत समय हो रहा दे भरों का उजाना भी कम हो रहा दे अंधेरी विश्णा का भिताना नहीं है अभी हो तुमी जी अधरी विश्णा में अभी हो निजी अधरी विश्णा में सरा देर भेरो रहा दर भेरो रहा तुमना यही है अभी हो निजी अधरी विश्णा में मानी जीवन के देखान दे में जीवन के देखा लगे